नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो को में हम Power electronics की most important question की क्लास थ्री यहाँ पर लेने वाले हैं। इससे पहले भी दो लेक्चर आपको Power electronics mcq के अपलोड कर दिए जा चुके हैं, लेकिन ये बहुत ही अलग होने वाला लेक्चर है क्योंकि यहाँ पर हम आपको Correct और Incorrect वाले, No और Not वाले क्वेश्चन लेकर के आपको आए हैं। जैसे कि आपको सात और आठ सितंबर में जो UppCl का एग्जाम हुआ था, वहाँ पर Correct और Not Correct वाले क्वेश्चन की मेजोरिटी बहुत ज़्यादा थी। उसी को बेस मानते हुए आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको हम लगातार ये सीरीज आपको प्रोवाइड करा सकें। Correct और Incorrect वाले क्वेश्चन की हर टॉपिक के आपको यहाँ पर एमसीक्यूज मिलेंगे। तो चलिए हम चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा गया पहला क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। इसमें पूछा है कि आपका कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर ये स्टेटमेंट दिए गए हैं। इसमें पूछा है does not belong to the thyristor family, यानी कि पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। इसमें कहा है कंसीडर द फॉलोइंग डिवाइसेस। पहला स्टेटमेंट एस सी आर, दूसरा जी टी ओ, तीसरा बी जे टी, मॉसफेट और आई जी बी टी। इसमें पूछा है which of these devices does not belong to the family of transistor. इसमें पूछा है ये चार पांच डिवाइस है हमारे पास में, इसमें से कौन कौन सी डिवाइस है जो ट्रांजिस्टर नहीं है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले देखो, मैं यदि इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको एक स्टेटमेंट याद है तब भी आप उसके आंसर सही कर सकते हैं। वो कैसे, उसमें थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी है और थोड़ी सी आपको नॉलेज होनी चाहिए। जैसे कि हम जानते हैं बीजेटी हमारा क्या है, ये हमारा ट्रांजिस्टर है। ठीक है, ये हमारा ट्रांजिस्टर फैमिली का डिवाइस है। अब हम देख सकते हैं ये स्टेटमेंट थ्री जिस ऑप्शन में होगा वो हमारा आंसर नहीं होगा। जैसे ए ऑप्शन में वन और टू है, यहाँ पर थ्री प्रेजेंट नहीं है, तो इसको होल्ड करते हैं। अभी देख सकते हैं, अब देखते हैं बी ऑप्शन में थ्री स्टेटमेंट है हमारा, इसका मतलब बी ऑप्शन हमारा आंसर नहीं होगा। ऑप्शन सी, सी में भी टू थ्री फाइव है, यानी कि थ्री ये ट्रांजिस्टर दे रखा है तो ट्रांजिस्टर को हमें चूज नहीं करना है। जिस ऑप्शन में हमारा ट्रांजिस्टर होगा वो गलत होगा। अब डी ऑप्शन में वन टू थ्री फोर फाइव देख सकते हैं, यहाँ पर थ्री बी जे टी भी प्रेजेंट है, तो इसका मतलब डी ऑप्शन भी हमारा Correct नहीं होगा। अब ऑप्शन ए देख सकते हैं, ऑप्शन ए में आपको वन और टू देखने के लिए मिल रहे होंगे, यानी कि वन स्टेटमेंट और टू स्टेटमेंट दोनों की दोनों डिवाइसेस हमारी क्या हैं, ये थायरिस्टर हैं। आप देख सकते हैं जो एस सी आर और जो जीटीयू होता है ये थायरिस्टर फैमिली के सदस्य हैं, जबकि बीजेटी और मॉसफेट और आईजीबीटी ये क्या है, ट्रांजिस्टर फैमिली के मेंबर है। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन को लगाने का तरीका भी आपको समझ में आ गया होगा। तो हमारा आंसर ए हो जाता है। यदि देखो इससे आपको दो चीज़ सीखने के लिए मिलेंगी। यदि आपकी Power electronics यहाँ पर कंप्लीट है तो आपको इस सीरीज में 10 क्वेश्चन मिलेंगे। 10 में से यदि आपके 8 क्वेश्चन Correct जाते हैं, 80% आपकी एक्यूरेसी रहती है, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। तो इसको एक प्रकार से आप यहाँ पर खेलो और सीखो प्रतियोगिता के तौर पर लगा सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्या कह रहा है, a thyristor can be switched from non conducting state to conducting state by apply. यानी कि जो थायरिस्टर नॉन कंडक्टिंग स्टेट से कंडक्टिंग स्टेट में किसको अप्लाई करने से चला जाएगा। पहला स्टेटमेंट है voltage more than forward break over voltage, दूसरा ऑप्शन है voltage with high D V upon D T, और तीसरा ऑप्शन है, तीसरा स्टेटमेंट है positive gate current with positive anode voltage, चौथा statement negative gate current with positive anode voltage. Option में आपको Correct पूछ रहा है। तो देखो ये क्वेश्चन जो रिलेटेड है वो थायरिस्टर के टर्न ऑन करने के मेथड से है। क्या है, टर्न ऑन करने के मेथड से है, ठीक है। तो अब आपको देखो सबसे पहले ये ग्राफ देखना होगा। ये जब हम यहाँ पर लगाते हैं ये ब्रेक ओवर वोल्टेज है, क्या है, बी वी ओ। जब एनोड वोल्टेज इससे ग्रेटर पहुँच जाएगी ब्रेक ओवर वोल्टेज से तो थायरिस्टर हमारा टर्न ऑन हो जाता है। तो स्टेटमेंट वन हमारा Correct है, ठीक है। दूसरा जो मेथड होता है थायरिस्टर को टर्न ऑन करने का वो होता है हमारा high D V upon D T, high D V upon D T. तो दूसरा स्टेटमेंट भी हमारा ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट आपको सही मिल गया, दूसरा भी सही मिल गया, और तीसरा देखते हैं। जब हम थायरिस्टर पर पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई करते हैं, ये इस प्रकार हमारा एनोड है और ये कैथोड है और ये हमारा गेट है। इसको पॉजिटिव और ये नेगेटिव, और यहाँ पर स्मॉल क्या करते हैं, पॉजिटिव गेट करंट प्रोवाइड करते हैं, तो थायरिस्टर हमारा क्या हो जाता है, ऑन हो जाता है। तो positive gate current with positive anode voltage, ये ऑप्शन भी हमारा Correct है। अब देखते हैं negative gate current with positive anode voltage, ये गलत है क्योंकि गेट पर नेगेटिव वोल्टेज नहीं प्रोवाइड करने से हमारा थायरिस्टर ऑन नहीं होता। अब देख सकते हैं हमें ये पता पड़ गया चौथा गलत है। जब चौथा गलत है तो चौथा जिस जिसमें होगा वो हमारा आंसर नहीं होगा। हमें पता है वन टू थ्री ये सही है, तो चौथा गलत है, ये हमारा आंसर नहीं होगा। ए ऑप्शन, बी ऑप्शन में देख लेते हैं, चौथा प्रेजेंट है, ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। सी देख सकते हैं वन टू थ्री ये हमारे करेक्ट हैं, जबकि इसमें भी चौथा ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। तो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब हम चलते हैं इसके, देख सकते हैं यहाँ पर सी आंसर आपका करेक्ट है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा गया है क्वेश्चन थ्री नंबर है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। Consider the following statement, S C R can be turned on by. बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो होने वाली है, आपको यहाँ से एक पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी जिससे कि आप अपने एमसीक्यूज को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। ये जो मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो करेक्ट और इनकरेक्ट वाले क्वेश्चन होते हैं, नो और नोट वाले क्वेश्चन होते हैं, ये तो या तो प्रॉपर्टी से होते हैं या फिर उसके यूज से होते हैं या एडवांटेज डिसएडवांटेज से आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो यदि आप अपना कोई टॉपिक रीड कर रहे हो तो इन चीज़ों को आपको अच्छे से ध्यान में पढ़ना है, क्योंकि इस बार भी मेजोरिटी जो रहेगी क्वेश्चन की वो आपको यहाँ पर करेक्ट और नॉट करेक्ट वाले क्वेश्चनों की आपको रहने वाली है। इसमें कोई दो राय नहीं है, कभी आप गलत माने, क्वेश्चन यही आएंगे, करेक्ट और इनकरेक्ट वालों की मेजोरिटी ज़्यादा रहेगी। पिछले दो तीन सालों से यही हो रहा है UppCl में। तो यहाँ पर देख सकते हैं, consider the following statement, S C R can be turn on. ये भी क्या है, एस सी आर के टर्न ऑन करने से रिलेटेड है। क्वेश्चन कहाँ से रिलेटेड है, एस सी आर के टर्न ऑन मेथड से। तो आप जानते ही होंगे, पहला स्टेटमेंट दे रखा है by apply voltage at sufficient fast rate. यदि आप एनोड वोल्टेज को एक हाई रेट से प्रोवाइड करते हैं तब भी हमारा थायरिस्टर यानी कि एस सी आर ऑन हो जाता है। दूसरा ऑप्शन, दूसरा स्टेटमेंट है apply sufficient large anode voltage. Large anode voltage लगाने से फास्ट रेट का मतलब D B upon D T, high D B upon D T अभी पढ़ के आए थे हम। लार्ज एनोड वोल्टेज लगाने से जब एनोड वोल्टेज हमारी कहाँ उससे अधिक हो जाएगी ब्रेक ओवर वोल्टेज से, तब भी हमारा थायरिस्टर ऑन हो जाता है। तीसरा स्टेटमेंट है increase temperature of S C R to sufficient large value, ये गलत हो जाएगा यहाँ पर। देखो हम टेम्परेचर को लार्ज वैल्यू तक नहीं बढ़ा सकते क्योंकि लॉसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। चौथा स्टेटमेंट क्या है, apply sufficient large gate current. तो इसमें क्या पूछा है, which of the above statement correct पूछा है, यहाँ पर नॉट करेक्ट वाला नहीं है। कौन कौन से स्टेटमेंट हमारे करेक्ट है, तो पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा हमारा इनकरेक्ट है और चौथा स्टेटमेंट ये दे रखा है, ये भी हमारा क्या है, करेक्ट है। तो वन टू और फोर स्टेटमेंट हमारे करेक्ट हैं। जिस स्टेटमेंट में, जिस ऑप्शन में तीन स्टेटमेंट होगा वो गलत हो जाएगा, जैसे कि हमारा ऑप्शन ए ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर तीन ऑप्शन स्टेटमेंट तीन है।
अब देख सकते हैं बी ऑप्शन में भी स्टेटमेंट तीन दे रखा है, ये भी गलत है। तो वन टू फोर ये हमारा यहाँ पर मिल रहा है सी ऑप्शन में। देखो ये क्वेश्चन आपको इसके ऑप्शन में बहुत अच्छे से लगाने होंगे, क्योंकि आते हुए भी ये गलत हो जाता है, फिर बच्चा बाहर आके कहता है कि हमारा क्वेश्चन गलत हो गया। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा होगा दोस्तों वन टू फोर किस में दे रखा है, सी ऑप्शन में दे रखा है, तो यही हमारा आंसर होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को यदि आपको एक स्टेटमेंट याद है तब भी आप लगा सकते हैं, यदि आपकी अच्छी प्रैक्टिस हुई हुई है तो। तो ऑप्शन सी हमारा वन टू फोर क्या हो जाएंगे, करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, यदि आप Electrical Pariksha यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको इसी प्रकार का कंटेंट मिल सकेगा। ठीक है, तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। इसमें क्या दे रखा है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. इसमें कहा गया an S C R from its off state can be made on. यहाँ पर क्या है, देखो ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है एस सी आर को ऑफ करने के मेथड से रिलेटेड है। अभी तक आप पढ़े थे टर्न ऑन करने के मेथड से, मेथड के जितने भी क्वेश्चन थे वो आपने पढ़ लिए। अब है ये एस सी आर को ऑफ करने के मेथड से। ऑफ करने को हम क्या बोलते हैं, एस सी आर का कम्यूटेशन बोलते हैं। एस सी आर को कम्यूटेशन करना बोलते हैं ऑफ स्टेट में ले जाने के लिए। तो आप देख सकते हैं पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कह रहा है इंक्रीजिंग इट्स एनोड वोल्टेज। ये बोल रहा है एक एस सी आर फ्रॉम, अच्छा ये जो है ये भी क्वेश्चन जो है इसके state can be made on. देखो मैं बताना रहा हूँ ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, यदि आपकी थोड़ी ही गलती हो जाएगी तो गलत। अभी ये क्वेश्चन हमारा गलत हो जाता, पूछ रहा है ऑफ स्टेट से हमें क्या ले जाना है, हमें मेड ऑन, ऑन करना है। तो पहला स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा यदि आपको थायरिस्टर ऑन करना है तो। इंक्रीजिंग इट्स एनोड वोल्टेज, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है इंक्रीजिंग इट्स गेट करंट, ये भी हमारा करेक्ट है दोस्तों। तीसरा है यहाँ पर डिक्रीजिंग इट्स गेट वोल्टेज, ये हमारा यहाँ पर ऑप्शन सही नहीं होगा, ये स्टेटमेंट तीसरा हमारा गलत है। गेट वोल्टेज को डिक्रीज करने से कभी भी टर्न ऑन नहीं होता, ये थायरिस्टर का टर्न ऑन करने का मेथड नहीं है। डिक्रीजिंग इट्स एनोड करंट, ये भी गलत है। एनोड करंट जब होल्डिंग करंट से, जब एनोड करंट होल्डिंग करंट से कम हो जाएगी तो हमारा थायरिस्टर क्या हो जाएगा, टर्न ऑफ हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। तो इसीलिए ये थ्री और फोर हमारे गलत हैं। क्या पूछ रहा है, which of the statement given above are correct, कौन कौन से स्टेटमेंट हैं जो कि हमारे करेक्ट है। अब हम देख सकते हैं यहाँ पर हमारा पहला सही है, दूसरा सही है और तीसरा चौथा ये गलत है। तो तीसरा चौथा ये हमारा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ठीक है, चौथा इसमें ये भी गलत हो जाएगा, वन और थ्री ये भी गलत हो जाएगा। तो या तो हम एक यूज करेंगे या तो एनोड वोल्टेज बढ़ाएंगे या फिर हम गेट करंट को बढ़ाएंगे, जिससे कि हमारा थायरिस्टर ऑन हो जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर है। 1 और 2 को यूज करके हम थायरिस्टर को टर्न ऑन कर सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं आप आई ई एस 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। अगला है हमारा consider the following statement in respect of IGBT. Question बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। क्या बोल रहा है, कह रहा है आईजीबीटी के सापेक्ष आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। Consider the following statement in respect of IGBT. पहला स्टेटमेंट आपको दे रखा है it combines attributes of MOSFET and BJT. देखो ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि यदि आपका टॉपिक थोड़ा इनकम्प्लीट होता है तो वो टॉपिक आपका बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, आईजीबीटी ये मॉसफेट और बीजेटी से मिलकर बना होता है, ये बात ठीक है, पहला स्टेटमेंट आपका सही है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, it has low forward voltage drop, यानी कि इसमें क्या होती है, लो फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप होती है। ये भी बात इनकी ठीक है कि आईजीबीटी में फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप क्या होती है, लो होती है। तो आपका पहला सही, दूसरा सही और तीसरा स्टेटमेंट देख लेते हैं, it switching speed is very much lower than the MOSFET. ये बात भी इनकी ठीक है कि जो आईजीबीटी होती है इसकी जो स्विचिंग स्पीड होती है मॉसफेट से कम होती है। चौथा ऑप्शन आपका it has high input impedance, ये बात ठीक है कि इनपुट इम्पीडेंस आईजीबीटी की हाई होती है। तो आपको चारों ऑप्शन आपके करेक्ट हैं। क्वेश्चन में पूछ क्या रहा, which of the statement given above are correct, ये करेक्ट वाले स्टेटमेंट पूछ रहा है। तो हमारे चारों के चारों ऑप्शन यहाँ पर स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। अब देख सकते हैं चारों स्टेटमेंट किस में करेक्ट है। तो ए ऑप्शन आपको दिख रहा होगा 1 2 3 4, चारों के चारों स्टेटमेंट किस में प्रेजेंट है, ऑप्शन ए में। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपको लेकर के यहाँ पर आए हैं हम। तो आप यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपको करेक्ट हो जाएगा। आई ई एस 2007 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। क्या दे रखा है क्वेश्चन, ये भी हमारा करेक्ट और नॉट करेक्ट से है। Consider the following statement about, about IGBT. किससे रिलेटेड है, आईजीबीटी से रिलेटेड है। क्या पूछा गया है, it has high input impedance. अभी हमने पढ़ा था आईजीबीटी के बारे में, क्या क्या पढ़ा था, ये मॉसफेट और आई बीजेटी से मिलकर बना होता है, इनपुट इम्पीडेंस हाई होती है, लो फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप होता है। यानी कि ये दूसरा स्टेटमेंट क्या है, it has low on state voltage drop. देखो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप क्या होती है, हमने पहले ही क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं, लो होती है।
तीसरा स्टेटमेंट क्या है, switching speed is higher than MOSFET, ये गलत हो जाएगा क्योंकि अभी हमने क्वेश्चन पढ़ा था उसमें क्या कहा गया था कि आईजीबीटी की जो स्विचिंग स्पीड होती है वो मॉसफेट से लोअर होती है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। तीसरा स्टेटमेंट गलत है। चौथा है it has four voltage control device, ये स्टेटमेंट भी ठीक है। क्या होती है, जो आईजीबीटी है ये वोल्टेज कंट्रोल डिवाइसेस है। तो which of the above statement are correct. अब इसको लगाने का तरीका क्या होगा, देखो आपको दिख रहा होगा तीसरा स्टेटमेंट हमारा गलत है। सही का कौन कौन से हैं, वन टू और फोर, ये सही हैं और तीसरा स्टेटमेंट गलत है। तो ऑप्शन ए में हमारा तीसरा स्टेटमेंट ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ स्टेटमेंट तीन प्रेजेंट है, तो ऑप्शन ए गलत है क्योंकि ये तीन जो है नॉट करेक्ट है। ऑप्शन बी हमारा टू थ्री फोर ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर तीन प्रेजेंट है। ऑप्शन सी हमें मिल रहा है वन टू फोर, ये हमारे क्या है करेक्ट करेक्ट है, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों आई होप आपको सभी क्वेश्चन बहुत ही अच्छे लग रहे होंगे। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है दोस्तों। आई ई एस 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ नया आपको सीखने के लिए मिल रहा होगा। अब देख सकते हैं इसमें पूछा गया अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर क्या है। इसमें कहा गया consider the following statement with respect to the power transistor used in inverter. इसमें कहा गया है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, किसके सापेक्ष है ये, इन्वर्टर में पावर ट्रांजिस्टर के यूज करने के रेस्पेक्ट में है। पहला स्टेटमेंट क्या है, maximum collector emitter voltage B C E, ये क्या है बी सी ई ओ। जो हमारा पावर ट्रांजिस्टर होता है इसमें मैक्सिमम कलेक्टर एमीटर वोल्टेज होती है, ये भी बात ठीक है। मैक्सिमम कलेक्टर करंट प्रेजेंट होती है, ये भी बात ठीक है। मैक्सिमम पावर डेसिपेशन होता है, ये भी बात ठीक है। जो पावर ट्रांजिस्टर होते हैं जब इसको इन्वर्टर में यूज करते हैं तो इसमें मैक्सिमम कलेक्टर एमीटर वोल्टेज होती है, मैक्सिमम कलेक्टर करंट होती है, मैक्सिमम पावर डेसिपेशन होता है, maximum current gain at minimum load current. ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा कि जो पावर ट्रांजिस्टर होते हैं इसमें मिनिमम लोड करंट पर नहीं होती है maximum current, maximum load current पर ही मैक्सिमम करंट होती है, तो ये गलत है। पांचवा statement maximum current gain at maximum load current, ये बात ठीक है। यानी कि जो करंट गेन कब हाई होगी, जब हमारी लोड करंट हाई होगी। तो स्टेटमेंट चौथा हमारा गलत है। अब इसको देख सकते हैं किस प्रकार हम इसका आंसर लगाएंगे। तो क्या पूछा है इसमें, which of the above statement are correct. आपको ये करेक्ट और इनकरेक्ट ध्यान से रखना है। पूछ क्या रहा है एग्जामिनर, एग्जामिनर पूछ रहा है यहाँ पर कौन कौन से स्टेटमेंट आपके करेक्ट हैं। तो हम जानते हैं कि हमारा चौथा स्टेटमेंट गलत है। अब ये चौथा स्टेटमेंट जिस को ऑप्शन में प्रेजेंट होगा वो हमारा आंसर नहीं होगा। आप देख सकते हैं पहला सही था, दूसरा सही था और तीसरा सही था, पांचवा सही था। तो वन टू थ्री और फाइव ये जहाँ पर होंगे वही हमारा ऑप्शन आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन बी में वन टू थ्री फाइव ये है, तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मैं आपको लेकर के आया हूँ, तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, जिससे कि हम इस सीरीज को कंटिन्यू कर सकें। तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट की तरफ हम चलते हैं। आपके जितने भी क्वेश्चन करेक्ट जाएं आपको जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कितने क्वेश्चन आपके सही गए। यदि दस में से आपके आठ क्वेश्चन करेक्ट जाते हैं तो आपकी तैयारी ठीक है, अन्यथा आपकी को Power electronics में और ज़्यादा रिवीजन करने की ज़रूरत है, क्योंकि Power electronics जब एग्जामिनर पूछेगा तो लगभग इसके चालीस से लेके पचास क्वेश्चन यहाँ पर आपको UPPCL रखेगा आपके सामने, जैसे कि उसने सात और आठ सितंबर वाले शिफ्ट में रखा था। यहाँ पर देख सकते हैं, consider the following statement with regard to power diodes. Power diode के सापेक्ष निम्नलिखित में से कौन से जो स्टेटमेंट है उनके बारे में हमें विचार करने हैं और उसके बाद में बताना है इनमें से कौन से स्टेटमेंट आपके करेक्ट है। तो यहाँ पर करेक्ट वाला स्टेटमेंट पूछ रहा है। तो पहला स्टेटमेंट आपको दे रखा होगा किसके सापेक्ष है, ये पावर डायोड के सापेक्ष है। The break down voltage is directly proportional to the doping density. इसमें पूछा है जो पावर डायोड की ब्रेक डाउन वोल्टेज होती है वो डोपिंग डेंसिटी के प्रोपोर्शनल होती है, ये गलत है। अब देख सकते हैं हमारा ऑप्शन जो है यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट क्या है, इसमें कहा गया है कि आपका loss losses in diode are less due to conductivity, modulation of drift region in the on state. तीसरा statement the vertically oriented structure support large blocking voltage. तो करेक्ट जो हो जाएगा हमारा तीसरा स्टेटमेंट आपको करेक्ट हो जाएगा, केवल कि जो पावर डायोड होते हैं वो क्या क्या रखते हैं, वर्टिकली ओरिएंटेड स्ट्रक्चर को सपोर्ट करते हैं। क्या करता है, लार्ज ब्लॉकिंग वोल्टेज को सपोर्ट करता है vertically oriented structure power diode में। ठीक है, तो स्टेटमेंट थ्री करेक्ट है। तो ये किसमें मिल रहा है हमारे ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पर मिल रहा है, तो आपका सी आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नाइन नंबर क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है Consider the following statement regarding thyristor. जो आपका थायरिस्टर है, consider the following statement regarding thyristor. Thyristor के सापेक्ष कुछ स्टेटमेंट हैं, उन पर आपको विचार करना है और उसके बाद में बचाना, बताना है which of these statement is या आर Correct है। ठीक है, Correct वाले स्टेटमेंट बतान, बताने हैं। It conduct when forward bias and positive current flow through the gate. इन्होंने कहा है कि ये कब एस सी आर थायरिस्टर कब कंडक्ट करता है, जब हम गेट पर पॉजिटिव करंट देंगे और फॉरवर्ड बायस में होगा तब ये कंडक्ट करेगा। तो इसका मतलब ये ठीक है। अभी हम पीछे पढ़ के आए थे, टर्न ऑन करने के मेथड से है ये। ठीक है, अगला तो पहला स्टेटमेंट आपका Correct है, it conduct when forward bias and negative current flow through the gate. ये दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, गेट पर नेगेटिव वोल्टेज देने से थायरिस्टर ऑन नहीं होता है। तीसरा स्टेटमेंट है it commutates when reverse bias and negative current flow through the gate. जब ये देखो, जब एक बार टर्न ऑन हो जाता है तो उसका जो है गेट का कंट्रोल उसके थायरिस्टर से हट जाता है, गेट करंट हटा, हटाने से वो ऑफ नहीं होता है। तो ये आपका स्टेटमेंट तीसरा गलत हो जाएगा कि ये नेगेटिव गेट करंट प्रोवाइड करने से, यही तो बोल रहा है थायरिस्टर कम्यूटेट्स का मतलब होता है ऑफ, ऑफ कम्यूटेशन का मतलब होता है थायरिस्टर के ऑफ करने के मेथड से। तो थायरिस्टर जब गेट का, गेट का जो है कंट्रोल ही हट जाएगा तो थायरिस्टर चाहे उस पर नेगेटिव दो या पॉजिटिव हो वो ऑफ नहीं होगा। तो टू और थ्री हमारा गलत हो गए, पहला हमारा सही है। चौथा स्टेटमेंट है it commutates when gate current is withdrawn, which of these statement are correct. तो ये देखो ये भी गलत है, गेट करंट हटा लो या कुछ भी कर लो, एक बार टर्न ऑन हो गया तो हो गया, उस गेट करंट, गेट को करंट को हटाने से भी ऑफ नहीं होता है। तो ओनली हमारा स्टेटमेंट वन हमारा Correct है। अब देख सकते हैं यहाँ पर किस ऑप्शन में आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, हमारे ऑप्शन नंबर डी में हमारा जो ऑप्शन डी है यहाँ पर Correct हो जाएगा, क्योंकि ओनली स्टेटमेंट वन Correct है, इसने Correct वाला ही पूछा है, तो वन हमारा Correct है और बाकी टू थ्री फोर ये क्या है गलत है। तो हमारे ऑप्शन डी में वन मिल रहा है, केवल वन किसमें है डी में, तो ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा, नाइन का आंसर डी। देख सकते हैं आई ई एस 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है, सभी के सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं। मैंने आपको बता दिया, इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इससे पहले भी मैं दो लेक्चर की पीडीएफ आपको वहीं पर शेयर कर चुका हूं, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Electrical Pariksha के ग्रुप में आप ऐड हो जाइए, वहीं पर आपको मैं शेयर कर दूंगा।
तो यहाँ पर देख सकते हैं टेन नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि आपका यहाँ पर for the B I characteristic of S C R which of the following statement are correct. इसने कहा है एस सी आर का जो बी आई करेक्टरिस्टिक होता है उसमें उसके सापेक्ष कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। अब आपको बताना है कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत है। ठीक है, यही तो पूछ रहा है, करेक्ट वाले स्टेटमेंट पूछ रहा है, तो आपको करेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताने हैं। तो पहला स्टेटमेंट आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, it will trigger when applied voltage is more than forward break over voltage. अभी मैंने आपको फिगर बनाया था, ये इस प्रकार यहाँ पर चलता है, ये ब्रेक ओवर वोल्टेज होती है। यदि आप यहाँ से इससे ज़्यादा एनोड वोल्टेज लगा देंगे तो ये ऑन स्टेट में चला जाएगा। पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। Holding current is greater than latching current, दूसरा स्टेटमेंट देख सकते हैं। होल्डिंग करंट क्या हो, होल्डिंग करंट लैचिंग करंट से कम हो, ये गलत है स्टेटमेंट टू। इसने यही तो कहा है होल्डिंग करंट जो होती है हमारी हमेशा लैचिंग करंट से कम होती है। ठीक है, लैचिंग करंट से कम होती है। ये हमारा यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो हमारी लैचिंग करंट होती है होल्डिंग करंट से ग्रेटर देन होती है, दो गुना बड़ी होती है, अब लगभग दो गुना ढाई गुना बड़ी होती है। तो यहाँ देख सकते हैं ये दूसरा स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। तीसरा स्टेटमेंट है when reverse biased a small value of leakage current will flow. इन्होंने ये कहा है, देखो पहला स्टेटमेंट करेक्ट था, दूसरा गलत है। When reverse bias, जब ये रिवर्स बायस में होता है तो लीकेज करंट फ्लो होती है, ये बात ठीक है, चाहे वो रिवर्स बायस में हो चाहे चाहे वो फॉरवर्ड बायस में हो, दोनों ही कंडीशन में थायरिस्टर में लीकेज करंट फ्लो होती है। It can be triggered without gate current, तो इसको हम बिना गेट करंट के भी ट्रिगर्ड कर सकते हैं जब हमारी anode voltage break over voltage से ज़्यादा हो जाए। तो चौथा ऑप्शन भी हमारा करेक्ट है। तो दूसरा स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है। अब देख सकते हैं किस प्रकार यहाँ पर आपको आंसर देना है। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, वन थ्री फोर ये हमारे सही हैं और सही वाले ही पूछ रहा है, तो वन थ्री फोर जिस हमारे जिस ऑप्शन में होंगे वही करेक्ट होगा। तो बी ऑप्शन में आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, one three four statement correct है। तो आई होप आपको यहाँ से कुछ न्यू मिला होगा, आपकी जो है पॉजिटिव एनर्जी यहाँ पर डेवलप्ड हुई होगी, आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने के लिए मिला होगा। आपको क्वेश्चन लगाने का तरीका जैसे कि मैंने बताया था, आपको एक स्टेटमेंट से भी आप क्वेश्चन क्या कर सकते हैं, सही कर सकते हैं।
ऑप्शन में देखने के बाद किस किस में प्रेजेंट है या नहीं है वो मैंने आपको बता दिया है। आई होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा मस्त और ज़बरदस्त लगी होगी। इसी प्रकार की और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। कमेंट में कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।